C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा आठ की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। सात दशमलव दो दशमलव दो, सबसे छोटा गुणज जो पूर्ण घन है। राज ने प्लास्टिसिन का एक घनाभ यानी क्यूबॉइड बनाया। इस घनाभ की लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई क्रमशः 15 सेंटीमीटर, 30 सेंटीमीटर और 15 सेंटीमीटर है। अनु उससे पूछती है कि एक पूर्ण घन बनाने के लिए उसे ऐसे कितने घनाभों की आवश्यकता होगी। क्या आप बता सकते हैं? राज कहता है, घनाभ का आयतन बराबर है पंद्रह गुणा तीन गुणा पंद्रह बराबर है तीन गुणा पाँच गुणा दो गुणा तीन गुणा पाँच गुणा तीन गुणा पाँच गुणा तीन गुणा पाँच बराबर है दो गुणा तीन गुणा तीन गुणा तीन गुणा पाँच गुणा पाँच गुणा पाँच। क्योंकि उपरोक्त अभाज्य गुणनखंडन में केवल एक बार दो है, इसलिए हमें इसे पूर्ण घन बनाने के लिए दो गुणा चार बराबर है चार की आवश्यकता होगी। अतः हमें एक घन बनाने के लिए ऐसे चार घनाभों की आवश्यकता होगी। उदाहरण दो, क्या तीन सौ बानवे एक पूर्ण घन है? यदि नहीं तो ऐसी सबसे छोटी प्राकृत संख्या ज्ञात कीजिए जिससे तीन सौ बानवे को गुणा करने पर गुणनफल एक पूर्ण घन प्राप्त हो जाए। हल तीन सौ बानवे बराबर है दो गुणा दो गुणा दो के नीचे रेखा गुणा सात गुणा सात। अभाज्य गुणनखंड सात तीन के समूह में नहीं आ रहा है, अतः तीन सौ बानवे एक पूर्ण घन नहीं है। इसे पूर्ण घन बनाने के लिए एक और सात की आवश्यकता है। इस स्थिति में तीन सौ बानवे गुणा सात बराबर है दो गुणा दो गुणा दो के नीचे रेखा गुणा सात गुणा सात गुणा सात के नीचे रेखा बराबर है दो हज़ार सात सौ चवालीस, जो एक पूर्ण घन है। पृष्ठ संख्या 121। अतः वह सबसे छोटी प्राकृत संख्या सात है जिसे तीन सौ बानवे से गुणा करने पर एक पूर्ण घन प्राप्त हो जाएगा। उदाहरण तीन, क्या तिरपन हजार दो सौ चालीस एक पूर्ण घन है? यदि नहीं तो तिरपन हजार दो सौ चालीस को किस सबसे छोटी प्राकृत संख्या से भाग दिया जाए कि भागफल एक पूर्ण घन प्राप्त हो? हल तिरपन हजार दो सौ चालीस बराबर है दो गुणा दो गुणा दो के नीचे रेखा गुणा ग्यारह गुणा ग्यारह गुणा ग्यारह के नीचे रेखा गुणा पाँच। यहाँ अभाज्य गुणनखंड में पाँच तीन के समूह में नहीं आ रहा है, अतः तिरपन हजार दो सौ चालीस एक पूर्ण घन नहीं है। उपरोक्त गुणनखंडन में पाँच केवल एक बार आया है। यदि हम दी हुई संख्या को पाँच से भाग दें तो भागफल के अभाज्य गुणनखंडन में पाँच नहीं आएगा। इस प्रकार तिरपन हजार दो सौ चालीस भाग पाँच बराबर है दो गुणा दो गुणा दो के नीचे रेखा गुणा ग्यारह गुणा ग्यारह गुणा ग्यारह के नीचे रेखा। अतः वह सबसे छोटी प्राकृत संख्या पाँच है, जिससे तिरपन हजार दो सौ चालीस को भाग देने पर भागफल एक पूर्ण घन प्राप्त होगा। उस स्थिति में पूर्ण घन दस हजार छह सौ अड़तालीस होगा। उदाहरण चार, क्या एक हजार एक सौ अट्ठासी एक पूर्ण घन है? यदि नहीं तो किस सबसे छोटी प्राकृत संख्या से एक हजार एक सौ अट्ठासी को भाग दिया जाए कि भागफल एक पूर्ण घन प्राप्त हो जाए? हल एक हजार एक सौ अट्ठासी बराबर है दो गुणा दो गुणा तीन गुणा तीन गुणा तीन के नीचे रेखा गुणा ग्यारह। अभाज्य गुणनखंड दो और ग्यारह तीन तीन के समूहों में नहीं आ रहे हैं, अतः एक हजार एक सौ अट्ठासी एक पूर्ण घन नहीं है। एक हजार एक सौ अट्ठासी के उपरोक्त गुणनखंडन में अभाज्य दो केवल दो बार आ रहा है और अभाज्य ग्यारह एक बार। अतः यदि हम एक हजार एक सौ अट्ठासी को दो गुणा दो गुणा ग्यारह बराबर है चौवालीस से भाग दें तो भागफल के अभाज्य गुणनखंडन में दो और ग्यारह नहीं आएंगे। अतः वह सबसे छोटी प्राकृत संख्या चवालीस है, जिससे एक हजार एक सौ अट्ठासी को भाग देने पर भागफल एक पूर्ण घन प्राप्त होगा। साथ ही परिमाणी पूर्ण घन बराबर है एक हज़ार एक सौ अठासी भाग चवालीस बराबर है सत्ताईस बराबर है तीन घन। उदाहरण पाँच, क्या अड़सठ हज़ार छह सौ एक पूर्ण घन है? यदि नहीं तो वह सबसे छोटी प्राकृत संख्या ज्ञात कीजिए, जिससे अड़सठ हज़ार छह सौ को गुणा करने पर एक पूर्ण घन प्राप्त हो जाए। हल हमें प्राप्त है अड़सठ हज़ार छह सौ बराबर है दो गुणा दो गुणा दो गुणा पाँच गुणा पाँच गुणा सात गुणा सात गुणा सात। इस गुणनखंडन में पाँच की कोई त्रिक यानी ट्रिपलेट नहीं है। अतः अड़सठ हज़ार छह सौ एक पूर्ण घन नहीं है। इसे पूर्ण घन बनाने के लिए हम इसे पाँच से गुणा करते हैं। इस प्रकार अड़सठ हज़ार छह सौ गुणा पाँच बराबर है दो गुणा दो गुणा दो गुणा पाँच गुणा पाँच गुणा पाँच गुणा सात गुणा सात गुणा सात बराबर है तीन लाख तिरतालीस हज़ार, जो एक पूर्ण घन है। ध्यान दीजिए कि तीन सौ तिरतालीस एक पूर्ण घन है। उदाहरण पाँच से हम जानते हैं कि तीन लाख तिरतालीस हज़ार भी एक पूर्ण घन है। सोचिए, चर्चा कीजिए और लिखिए। जाँच कीजिए कि निम्नलिखित में से कौन सी संख्याएँ पूर्ण घन हैं। एक सत्ताईस सौ, दो सोलह हज़ार, तीन चौसठ हज़ार, चार नौ सौ, पाँच एक लाख पच्चीस हज़ार, छः छत्तीस हज़ार, सात इक्कीस हज़ार छः सौ, आठ दस हज़ार, नौ दो करोड़ सत्तर लाख, दस एक हज़ार। इन पूर्ण घनों में आप क्या प्रतिरूप पाते हैं? पृष्ठ संख्या 122 प्रश्नावली सात दशमलव एक। एक, निम्नलिखित में से कौन सी संख्याएँ पूर्ण घन नहीं हैं? एक, दो सौ सोलह, दो, एक सौ अट्ठाईस, तीन, एक हज़ार, चार, सौ, पाँच, छियालीस हज़ार छह सौ छप्पन, दो, वह सबसे छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जिससे निम्नलिखित संख्याओं को गुणा करने पर पूर्ण घन प्राप्त हो जाए। एक, दो सौ तिरतालीस, दो दो सौ छप्पन, तीन, बहत्तर, चार, छह सौ पचहत्तर, पाँच, सौ।
तीन, वह सबसे छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जिससे निम्नलिखित संख्याओं को भाग देने पर भागफल एक पूर्ण घन प्राप्त हो जाए। एक, इक्यासी, दो, एक सौ अट्ठाईस, तीन, एक सौ पैंतीस, चार, एक सौ बानवे, पाँच, सात सौ चार। चार, परीक्षित प्लास्टिसिन का एक घनाभ बनता है, जिसकी भुजाएँ पाँच सेंटीमीटर, दो सेंटीमीटर और पाँच सेंटीमीटर हैं। एक घन बनाने के लिए ऐसे कितने घनाभों की आवश्यकता होगी? सात दशमलव तीन घन मूल। यदि किसी घन का आयतन 125 सेंटीमीटर घन है तो उसकी भुजा की लंबाई क्या होगी? इस घन की भुजा की लंबाई ज्ञात करने के लिए हमें एक ऐसी संख्या ज्ञात करनी होगी जिसका घन 125 हो। जैसा कि आप जानते हैं कि वर्गमूल ज्ञात करना वर्ग करने की संक्रिया की प्रतिलोम संक्रिया है। इसी प्रकार घनमूल यानी क्यूब रूट ज्ञात करने की संक्रिया घन ज्ञात करने की संक्रिया की प्रतिलोम संक्रिया है। हम जानते हैं कि दो घन बराबर है आठ, इसलिए हम कहते हैं कि आठ का घनमूल यानी क्यूब रूट दो है। हम इसे आठ का घनमूल बराबर है दो लिखते हैं। संकेत उल्टे z के ऊपर तीन घनमूल को व्यक्त करता है। निम्नलिखित पर विचार कीजिए। यहाँ पर एक सारणी बनी है जिसमें दो स्तंभ हैं, कथन और निष्कर्ष। एक घन बराबर है एक, एक का घनमूल बराबर है एक, दो घन बराबर है आठ, आठ का घनमूल बराबर है दो घन का घनमूल बराबर है दो, तीन घन बराबर है सत्ताईस, सत्ताईस का घनमूल बराबर है तीन घन का घनमूल बराबर है तीन, चार घन बराबर है चौंसठ, चौंसठ का घनमूल बराबर है चार, पाँच घन बराबर है एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस का घनमूल बराबर है पाँच, छह घन बराबर है दो सौ सोलह, दो सौ सोलह का घनमूल बराबर है छह, सात घन बराबर है तीन सौ तिरतालीस, तीन सौ तिरतालीस का घनमूल बराबर है सात, आठ घन बराबर है पाँच सौ बारह, पाँच सौ बारह का घनमूल बराबर है आठ।
नौ घन बराबर है सात सौ उनतीस सात सौ उनतीस का घनमूल बराबर है नौ। दस घन बराबर है एक हज़ार एक हज़ार का घनमूल बराबर है दस। सात दशमलव तीन दशमलव एक अभाज्य गुणनखंडन विधि द्वारा घनमूल। संख्या तीन हज़ार तीन सौ पचहत्तर पर विचार कीजिए। हम इसका घनमूल अभाज्य गुणनखंडन द्वारा ज्ञात करेंगे। तीन हज़ार तीन सौ पचहत्तर बराबर है तीन गुणा तीन गुणा तीन के नीचे रेखा गुणा पाँच गुणा पाँच गुणा पाँच के नीचे रेखा बराबर है तीन घन गुणा पाँच घन बराबर है कोष्ठक में तीन गुणा पाँच का घन। अतः तीन हज़ार तीन सौ पचहत्तर का घनमूल बराबर है तीन गुणा पाँच बराबर है पंद्रह। पृष्ठ संख्या एक सौ तेईस। इसी प्रकार चौहत्तर हज़ार अठासी का घनमूल ज्ञात करने के लिए हमें प्राप्त है चौहत्तर हज़ार अठासी बराबर है दो गुणा दो गुणा दो के नीचे रेखा गुणा तीन गुणा तीन गुणा तीन के नीचे रेखा गुणा सात गुणा सात गुणा सात के नीचे रेखा बराबर है दो घन गुणा तीन घन गुणा सात घन बराबर है कोष्ठक में दो गुणा तीन गुणा सात का घन। अतः चौहत्तर हज़ार अठासी का घनमूल बराबर है दो गुणा तीन गुणा सात बराबर है बयालीस। उदाहरण छः, आठ हज़ार का घनमूल ज्ञात कीजिए। हल, आठ हज़ार का अभाज्य गुणनखंड, दो गुणा दो गुणा दो के नीचे रेखा गुणा दो गुणा दो गुणा दो के नीचे रेखा गुणा पाँच गुणा पाँच गुणा पाँच के नीचे रेखा है। अतः आठ हज़ार का घनमूल बराबर है दो गुणा दो गुणा पाँच बराबर है बीस। उदाहरण सात, अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा तेरह हज़ार आठ सौ चौबीस का घनमूल ज्ञात कीजिए। हल तेरह हज़ार आठ सौ चौबीस बराबर है दो गुणा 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 तीन गुणा तीन गुणा तीन बराबर है दो घन गुणा दो घन गुणा दो घन गुणा तीन घन। अतः तेरह हज़ार आठ सौ चौबीस का घनमूल बराबर है दो गुणा दो गुणा दो गुणा तीन बराबर है चौबीस। सोचिए, चर्चा कीजिए और लिखिए।
बताइए कि सत्य है या असत्य। किसी पूर्णांक m के लिए m वर्ग छोटा है m घन से। क्यों? सात दशमलव तीन दशमलव दो किसी घन संख्या का घनमूल। यदि आपको यह ज्ञात है कि दी हुई संख्या एक घन संख्या है तो उसका घनमूल ज्ञात करने के लिए निम्नलिखित विधि का प्रयोग किया जा सकता है। चरण एक, कोई घन संख्या मान लीजिए। आठ लाख सत्तावन हजार तीन सौ पचहत्तर लीजिए तथा उसके सबसे दाईं ओर के अंक से प्रारंभ करते हुए तीन तीन अंकों के समूह बनाइए। आठ सौ सत्तावन दूसरा समूह, तीन सौ पचहत्तर पहला समूह। हम किसी दी हुई घन संख्या का घनमूल एक चरणबद्ध प्रक्रिया द्वारा आकलित कर सकते हैं। यहाँ हमें तीन अंकों के दो समूह 375 और आठ सौ सत्तावन प्राप्त हुए हैं। चरण दो, पहला समूह 375 आपको वांछित घनमूल के इकाई का अंक देगा। संख्या 375 का अंतिम इकाई का अंक पाँच है। हम जानते हैं कि पाँच किसी संख्या के इकाई के स्थान पर तब आता है जब उसके घनमूल के इकाई का अंक पाँच होता है। इस प्रकार हमें घनमूल के इकाई का अंक पाँच प्राप्त होता है। चरण तीन, अब दूसरे समूह आठ सौ सत्तावन को लीजिए। हम जानते हैं कि नौ घन बराबर है सात सौ उनतीस तथा दस घन बराबर है एक हजार, साथ ही सात सौ उनतीस छोटा है आठ सौ सत्तावन से, जो कि छोटा है एक हजार से। हम छोटी संख्या सात सौ उनतीस के इकाई के अंक को वांछित घनमूल के दहाई के अंक के रूप में लेते हैं। अतः आठ लाख सत्तावन हजार तीन सौ पचहत्तर का घनमूल बराबर है पचानवे हमें प्राप्त होता है। उदाहरण आठ, सत्रह हजार पाँच सौ छिहत्तर का घनमूल आकलन द्वारा ज्ञात कीजिए। हल, दी हुई संख्या सत्रह हजार पाँच सौ छिहत्तर है।
पृष्ठ संख्या 124। चरण एक, सत्रह हजार पाँच सौ छिहत्तर के सबसे दाईं ओर के अंक से प्रारंभ करते हुए तीन तीन अंकों के समूह बनाइए। ये समूह सत्रह और पाँच सौ छिहत्तर हैं। इस स्थिति में एक समूह पाँच सौ छिहत्तर है जिसमें तीन अंक हैं और दूसरा समूह सत्रह है जिसमें केवल दो अंक हैं। चरण दो, पाँच सौ छिहत्तर को लीजिए, इसकी इकाई का अंक छह है। हम वांछित घनमूल की इकाई का अंक छह लेते हैं। चरण तीन, दूसरे समूह सत्रह को लीजिए, दो का घन आठ है और तीन का घन सत्ताईस है। संख्या सत्रह संख्याओं आठ और सत्ताईस के बीच में स्थित है। अब दो और तीन में से छोटी संख्या दो है। दो में इकाई का अंक स्वयं दो है। हम दो को वांछित घनमूल की दहाई का अंक लेते हैं। इस प्रकार सत्रह हजार पाँच सौ छिहत्तर का घनमूल बराबर है छब्बीस। इसकी जांच कर लीजिए। प्रश्नावली सात दशमलव दो एक। अभाज्य गुणन खंडन विधि द्वारा निम्नलिखित में से प्रत्येक संख्या का घनमूल ज्ञात कीजिए। एक चौसठ, दो पाँच सौ बारह, तीन दस हजार छह सौ अड़तालीस, चार सत्ताईस हजार, पाँच पंद्रह हजार छह सौ पच्चीस, छः तेरह हजार आठ सौ चौबीस, सात एक लाख दस हजार पाँच सौ बानवे, आठ छियालीस हजार छह सौ छप्पन, नौ एक लाख पचहत्तर हजार छह सौ सोलह, दस इक्यानवे हजार एक सौ पच्चीस। दो, बताइए सत्य है या असत्य। एक, किसी भी विषम संख्या का घन सम होता है। दो, एक पूर्ण घन दो शून्यों पर समाप्त नहीं होता है। तीन, यदि किसी संख्या का वर्ग पाँच पर समाप्त होता है तो उसका घन पच्चीस पर समाप्त होता है। चार, ऐसा कोई पूर्ण घन नहीं है जो आठ पर समाप्त होता है। पाँच, दो अंकों की संख्या का घन तीन अंकों वाली संख्या हो सकती है। छह, दो अंकों की संख्या के घन में सात या अधिक अंक हो सकते हैं। सात, एक अंक वाली संख्या का घन एक अंक वाली संख्या हो सकती है।
तीन, आपको यह बताया जाता है कि 1331 एक पूर्ण घन है। क्या बिना गुणनखंड किए आप यह अनुमान लगा सकते हैं कि इसका घनमूल क्या है? इसी प्रकार 4913, 12167 और 32768 के घनमूलों के अनुमान लगाइए। हमने क्या चर्चा की? एक, संख्याएँ जैसे कि एक हजार सात सौ उनतीस, चार हजार एक सौ चार, तेरह हजार आठ सौ बत्तीस हार्डी रामानुजन संख्याएँ कहलाती हैं। इन्हें दो घनों के योग के रूप में दो भिन्न प्रकारों से व्यक्त किया जा सकता है। दो, एक संख्या को स्वयं से ही तीन बार गुणा करने पर प्राप्त संख्या घन संख्या कहलाती है। उदाहरणार्थ एक, आठ, सत्ताईस इत्यादि। तीन, यदि किसी संख्या के अभाज्य गुणनखंडन में प्रत्येक अभाज्य गुणनखंड तीन बार आता है तो वह संख्या एक पूर्ण घन होती है। चार, संकेत उल्टे z के ऊपर तीन घनमूल को व्यक्त करता है। उदाहरणार्थ 27 का घनमूल बराबर है तीन। यह अध्याय यहीं समाप्त होता है। अभी आप सुन रहे थे कक्षा आठ की गणित की ध्वनि पुस्तक का पाठ। वाचन स्वर आकाश आहूजा, तकनीकी समन्वयक बटलैंग लिंगडो, तकनीकी सहायक शानू मुक्सीम, निर्माण सहयोग रुचि शर्मा, निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.